सो हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कैसे आप WhatsApp की मोबाइल internet data को ऑफ करेंगे। ओनली WhatsApp, सिर्फ WhatsApp की डाटा को कैसे आप ऑफ करेंगे। इसकी ज़रूरत कभी ना कभी पड़ जाता है। आप चाहते हैं कि WhatsApp में कोई internet ना चले, मतलब कोई आपको WhatsApp में चैट ना कर पाए, ना आप किसी को चैट कर पाए, मतलब पूरा का पूरा WhatsApp का डेटा को आप ऑफ करना चाहते हैं। तो कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल और आसान है ये प्रोसेस। आपको मैं फुल जानकारी देने वाला हूँ इसी वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, छोटा सा ही वीडियो होने वाला है। उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स से शेयर करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। तो सबसे पहले मैं WhatsApp को यहाँ पे पूरा का पूरा क्लियर कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे दो WhatsApp है, एक ये वाला WhatsApp और एक ये वाला WhatsApp। मेरा WhatsApp बिजनेस है और एक नॉर्मल वाला WhatsApp भी है। तो मैं WhatsApp बिजनेस से इसमें मैं चैट करता हूँ, कुछ लिखता हूँ यहाँ पे। तो सिंपली मैं इसमें आ जाता हूँ और इसमें मैं आके यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, जैसे कि मैं हेलो लिख देता हूँ। हेलो लिखने के बाद सेंड करता हूँ। जैसे ही मैं सेंड करता हूँ ना, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा WhatsApp में आ गया है। आप देख सकते हैं हेलो का मैसेज अभी मेरे WhatsApp में आ गया है। अभी मैं चाहता हूँ कि मेरा जो मेन वाला WhatsApp है इसमें मैं डाटा को ऑफ करना चाहता हूँ, इसकी डाटा जो है इसका ऑफ करना चाहता हूँ। तो कैसे करेंगे, सबसे आसान तरीका है। इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन लिख के सर्च करना है। देखिए एप्लीकेशन क्या लिख के सर्च करेंगे, net guard, N E T G U A R D, net guard लिख के सर्च करेंगे। आप देखेंगे तो यहाँ पे ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। ये एप्लीकेशन देख सकते हैं यहाँ पे, और कौन सा कंपनी का एप्लीकेशन है इसमें मैं क्लिक करता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। कंपनी का नाम भी आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन मिलेगा जो फेक है, काम नहीं करता है। तो ये हंड्रेड परसेंट काम करता है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। छोटा सा ही एप्लीकेशन है, देख सकते हैं one point seven M B का है। इसको हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। छोटा सा एप्लीकेशन है तो तुरंत ये डाउनलोड हो जाएगा। और इसको इंस्टॉल करने के बाद इसमें क्या सेटिंग करना है वो आप ध्यान से देख लीजिए, नहीं तो आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। हालांकि बहुत ही सिंपल स्टेप है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए। फिर भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करेंगे, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा। तो देख सकते हैं एप्लीकेशन मेरा यहाँ से इंस्टॉल हो गया, तो इसको हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे परमिशन मांगता है, I agree पे आपको क्लिक करना है। एग्री पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी आप देख सकते हैं कुछ परमिशन आपको यहाँ पे मांग रहा है, यहाँ पे ओके ओके का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सभी जो ओके ओके लिखा हुआ आ रहा है ना, इसमें मैं क्लिक करता हूँ, उसमें ओके पे क्लिक कर देता हूँ, फिर इस पर क्लिक करता हूँ, फिर नीचे देखिए और एक ओके आ रहा है, इसमें, इसमें और इसमें भी मैं ओके पे क्लिक कर दिया। अभी आपका काम यहाँ पे हो गया है। अभी आप चाहते हैं कि WhatsApp, जो मेन वाला मेरा WhatsApp है, मेरे पास दो WhatsApp है, एक WhatsApp बिजनेस और एक WhatsApp। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये WhatsApp है और WhatsApp बिजनेस है। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा WhatsApp का जो डाटा को ऑफ करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो देखिए सिंपली इसका ये वाईफाई का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे डाटा का ऑप्शन आ रहा है, मतलब नेटवर्क का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं इसके ऊपर टैप करता हूँ तो ये ऑफ हो गया है, और इसके ऊपर भी टैप कर देता हूँ तो ये दोनों यहाँ पे मेरा ऑफ कर दिया। और इसके बाद क्या करना है, सिलेक्ट करने के बाद ऊपर देखेंगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे इसको एनेबल करना है।
तो इसको सिंपली हम इसमें क्लिक करेंगे एक बार, आप देख सकते हैं ओके बोल रहा है, ओके पे क्लिक करेंगे, कोई परमिशन मांगता है आपको दे देना है, इसको अलाउ कर देना है, ठीक है। तो इसको मैं फिर से ओके पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का कोई यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, तो नो ऑप्टिमाइज लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पे ऑल ऐप्स पे कर सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं, यहाँ से इसकी कोई दरकार नहीं है, तो आप इसको छोड़ दीजिए। मैं इसको टोटली यहाँ से क्लियर कर देता हूँ। अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं व्हाट्सएप बिजनेस को ओपन करता हूँ, ठीक है। मैंने तो इसमें लॉक लगाया है, तो व्हाट्सएप बिजनेस को मैं ओपन करता हूँ। इसको मैं ओपन करने के बाद इससे मैं फिर से एक बार चैट करता हूँ मेरे मेन वाला व्हाट्सएप में। तो मैं गुड मॉर्निंग लिख देता हूँ यहाँ पे, तो गुड मॉर्निंग लिखने के बाद मैं आप सेंड करता हूँ। तो आप देखेंगे ना, आप देख सकते हैं मैंने सेंड कर दिया, यहाँ पे ये मैसेज सेंड तो मेरे पास हो गया है, पर इसके पास आया नहीं। क्यों नहीं आया? क्योंकि मैंने मेन वाला जो व्हाट्सएप का डाटा को ऑफ कर दिया है। तो आपने देख लिया, मैं फिर से कुछ लिख देता हूँ, फिर से नहीं जाएगा। आप देख सकते हैं फिर से मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे वो नहीं जा रहा है। जैसे ही मैं ऑफ कर दूंगा ना उसको, तो तुरंत ये मैसेज आ जाएगा। मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ तो, तो सेंड हो गया है। तो अभी क्या करेंगे, फिर से मैं यहाँ पे इस एप्लीकेशन में आता हूँ। इसमें आने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे, छोड़ देंगे इसको एक बार, और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली हम क्या करेंगे ना, इसको यहाँ से ऑफ कर देंगे एक बार, इसको यहाँ पे ऑफ कर देंगे, इसको ऑफ कर देंगे, ये ऑन हो गया है और ये भी ऑन हो गया। अब देखेंगे व्हाट्सएप का मैसेज मेरे पास आ गया, ऊपर यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ गया। आप देख सकते हैं जो मैसेज मैंने अभी सेंड किया था वो मैसेज सभी यहाँ पे आ गया है। तो इसी तरीके से आप व्हाट्सएप की डाटा को, मतलब मेन व्हाट्सएप की डाटा को आप ऑफ करेंगे। फ़ोन में जो भी सारे एप्लीकेशन उसका डाटा चलता रहेगा, पर व्हाट्सएप का डाटा को इसी तरीके से कोई भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन हो उसके डाटा को आप ऐसे यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, फ्रेंड्स से शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह की वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। Thanks for watching.